नमस्कार दोस्तों, हमारे online tuition adda चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, यह हिंदी पढ़ना कैसे सीखे का अगला सीरीज है। दोस्तों, इस class me apko teen akshar के आ की matra wale shabdon को लिखना और पढ़ना दोनों सिखाएंगे। तो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो देखिए दाएं साइड में लाल रंग से सब्सक्राइब लिखा होगा, नए हैं तो लाल रंग से लिखा होगा, अगर आप सब्सक्राइब कर लिए होंगे तो काला दिख रहा होगा। तो लाल रंग को काला कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि जैसे ही मेरा class अपलोड होगा सबसे पहले आपके पास पहुंचेगा। तो आइए बिना देरी किए हुए हम लोग इसको पढ़कर देखते हैं। दोस्तों, जो आ होता है, ये आ, इसका मात्रा ऑलरेडी हम दो अक्षर वाले में पढ़ा दिए हैं, इसका चर्चा भी कर दिए हैं, लेकिन थोड़ा सा हम लोग यहाँ भी इसको देखेंगे। ये आ की मात्रा जो होता है एक आकार होता है जो अक्षर के दाएं साइड में लिखा जाता है और आ के रूप में जब उच्चारण होता है तभी इसका यूज होता है। तो आइए हम लोग इसमें पढ़कर इसको देखते हैं, साथ में लिखना भी सीखेंगे। देखिए, इसको तीन चार तरीका से हम लोग पढ़ने का प्रयास करेंगे। आपको जो तरीका अच्छा लगेगा उस तरीका से आप पढ़ना सीखिएगा। देखिए, जैसे लिखा है रा ज मा, राजमा, एक यह तरीका है। सा म ना, सामना। ता क त, ताकत। बा ज रा, बाजरा। स मा न, सम्मान। यहाँ पे म म संयुक्त है, ये आधे अक्षर वाले शब्द में आपको मिलेगा। झ ड़ ना, झड़ना। स र ला, सरला। उजाला, उजाला। फायदा, फायदा। कुछ कुछ शब्द गलती टाइपिंग हो जाता है, ठीक है, जो गलती नहीं है उसमें भी आ की मात्रा है, लेकिन थोड़ा सा जटिल है, जो इस class में इसका चर्चा नहीं होगा, इसका भी स्पेशल class होगा, उसमें आपको मिल जाएगा। बारात बारात। म ट का मटका। झ र ना झरना। धार्मिक धार्मिक। जा क र जाकर। सा र स सारस। गा ग र गागर। अधूरा अधूरा। पालकी पालकी। घपला घपला।
अब इसको हम लोग लिखना सीखेंगे, ठीक है। ध्यान देना है कि किस अक्षर में आ के उच्चारण हो रहा है, उस अक्षर के साथ आ के मात्रा आप लगाइएगा। जैसे अगर आपको कोई बोलता है लिखने के लिए राजन, तो देखिए राजन, तो र में आ की मात्रा है, बाकी ज और न जैसे लिखा जाता है वैसे ही आपको लिख देना है। आपको किस में मात्रा लगाना है, र में मात्रा लगाना है आ की, तो ये हो गया रा, ज और न, राजन, ठीक है। अगर आपको कोई बोलता है लिखने के लिए झगड़ा, देखिए झगड़ा, तो सबसे पहले आप लिखेंगे झ, ठीक है, क्योंकि झ और ग में देखिए कोई मात्रा नहीं है, तो झ और ग लिखिएगा। देखिए र में जो है आ की मात्रा है, ऐसे झगड़ा, ठीक है। अगर कोई बोलता है आपके लिखने के लिए उजाला, तो देखिए उजाला, तो उ जा, देखिए ज में आ की मात्रा है तो जा, ल में आ की मात्रा है तो ला, उजाला, ठीक है। अगर कोई बोलता है लिखने के लिए सामना, तो देखिए सा, स में आ की मात्रा है तो सा, म, म में कोई मात्रा नहीं तो ऐसे ही म लिखेंगे हम लोग, म, और फिर देखिए न में आ की मात्रा है तो ना। ऐसे ध्यान देकर आपको शब्दों को लिखना है, तब आप आसानी से लिखना सीख जाएंगे। अब कुछ और शब्दों को हम लोग दूसरे तरीके से प्रैक्टिस करते हैं और फिर उस तरीके से हम लोग लिखना भी सीखेंगे। आपको जिस तरीके से अच्छा लगेगा वैसे ही आप प्रैक्टिस कीजिएगा। खा र हा, खा रहा, ये तरीका एक हो गया। दूसरा तरीका क्या है कि उसमें हम लोग बोलेंगे कि ये मात्रा लगा है, ठीक है। जैसे झ ग र में आ की मात्रा रा, झगड़ा। देखिए क में आ की मात्रा का य म, यानी बोल कर कि इसमें क्या मात्रा लगा है, उस तरीके से भी आसान हो जाता है। जैसे ही आप बोलिएगा कि इस अक्षर में ये मात्रा लगा है तो उस अक्षर के साथ उस मात्रा का आप उच्चारण भी कीजिएगा, ठीक है। जैसे वी, स में आ की मात्रा सा, ल, विशाल, यहाँ पे हम लोग आ की मात्रा पे फोकस करेंगे। त स ल में आ की मात्रा ला, तसला। क में आ की मात्रा का र न, कारण। ह ज में आ की मात्रा जा र, हजार। ड र न में आ की मात्रा ना, डरना। ब में आ की मात्रा बा ल क, बालक। रा र में आ की मात्रा राहुल, राहुल। स में आ की मात्रा सा ग र, सागर। ड में आ की मात्रा डा ट न में आ की मात्रा ना, डांटना। अ न में आ की मात्रा ना र, अनार। झ ल क में आ की मात्रा का, झलका। ये थोड़ा सा जटिल शब्द है, इसको आगे हम लोग देख लेंगे। झ में आ की मात्रा झा प ड़, झापड़।
की त में आ की मात्रा ता बे किताबें, न में आ की मात्रा ना, र में आ की मात्रा रा ज नाराज, प ल ट में आ की मात्रा टा पलटा, ड र में आ की मात्रा रा, न में आ की मात्रा ना डराना। जैसे कारण लिखना है तो देखिए कारण यानी क में आ की मात्रा है का, र और न, कारण, ठीक है। अगर लिखना है नाराज तो देखिए न में भी आ की मात्रा है तो ना, र में भी आ की मात्रा है तो रा और ज, नाराज, ठीक है। सागर तो देखिए स में आ की मात्रा है तो सा, ग और र, सागर, ठीक है। तो और भी कुछ शब्द है उसको भी हम लोग पढ़ते हैं। देखिए अब, अब दूसरा तरीका क्या है कि हम लोग पढ़ेंगे, बोलेंगे आकार। ये जो आ की मात्रा हम लोग ऐसे लिखते हैं इसको आकार बोलते हैं। तो ना ट क नाटक, य आकार या द व यादव, प आकार पा र स पारस, अ क ड़ आकार रा अकड़ा, त आकार ता ल आकार ला ब तालाब, द आकार दा व त दावत, ब न आकार ना न आकार ना बनाना, ब ज आकार जा न आकार ना बजाना, ज व आकार बा ब जवाब, क म ल आकार ला कमला। यहाँ पे जो ये आलम लिखा है इसमें अ आकार नहीं बोलेंगे, इसको डायरेक्ट आ पढ़ेंगे, आ ल म, क्योंकि स्वर वर्ण में मात्रा नहीं बोलते हैं कि ये डायरेक्ट उसको पढ़ते हैं, ठीक है। ह आकार हा ज मा हाजमा, ध र न आकार ना धरना, न ह आकार हा य आकार या नहाया, ट आकार टा इ म टाइम, अ आकार आ द आकार दा न आदान, आ ल स आलस, ह म ल आकार ला हमला, भ र न आकार ना भरना, न आकार ना प ना नापना। अब इसमें हम लोग लिखना, जैसे ही आपको शब्द बोला जाता है, जैसे बोला जाएगा दावत, तो देखिए द में आकार लगाइएगा, द में क्या लगाइएगा आकार, क्योंकि दा, द में आ की मात्रा का उच्चारण हो रहा है, तो दा व त दावत। आलम में तो आप ऑलरेडी आ लिखिएगा, और ल और म, आलम। देखिए टाइम, तो ट आकार, ट के बाद क्या लगाइएगा, आकार लगाइएगा, उसके बाद ई और म, टाइम। तो इस प्रकार से आकार के रूप में भी आप लिखना सीख जाएंगे। तो अब एक और तरीका है डायरेक्ट पढ़ने का। जब इतना आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा तो आप डायरेक्ट पढ़ना है, उसमें कुछ आकार वगैरह कुछ नहीं बोलना है, डायरेक्ट कैसे पढ़ना है उसको भी हम बता रहे हैं। देखिए डायरेक्ट पढ़ने के लिए आपको जैसे डायरेक्ट बोलना है, जैसे समास समास, इसके लिए प्रैक्टिस होना जरूरी है। कपड़ा कपड़ा, खाकर खाकर, आगरा आगरा, बगीचा बगीचा, बरखा बरखा, भाजपा भाजपा, पढ़ाई पढ़ाई, तबला तबला, धारण धारण, प्रदान प्रदान। देखिए पदेन र की मात्रा है, इसका भी अलग से class कराएंगे। शायद शायद, पढ़ना पढ़ना, चालाक चालाक, सावन सावन, पागल पागल, टावर टावर, दवात दवात, जकड़ा जकड़ा, सकता सकता। तो देखिए अब इस तरीके से भी हम लोग लिखना सीखेंगे। कोई भी अगर बोलता है लिखने के लिए, जैसे बोलता है धारण, तो दिमाग में ही सोच लेना है कि धारण जो बोल रहा है बोल रहा है उसमें ध में आ की मात्रा है, तो लिख लेंगे धा र न, धारण। चालाक, तो चा ला को, चालाक। आगरा, तो आ ग रा, आगरा। भाजपा, भा ज पा, भाजपा। तो इस प्रकार से हम लोग आ की मात्रा वाले शब्दों को पढ़ेंगे और लिखेंगे। तो दोस्तों आज का class कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख कर बताइए। और अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो लाल को काला कर दीजिए, मैजिक कीजिए। और चलिए अगले class में मिलते हैं। आज के class यहीं पे एंड करते हैं। जय हिंद।